दोस्तों कि आपका भी एक यूटूब चैनल है तो आपको तो एक जरूर पढ़ती होगी उसमें वो है इंट्रो तो आज मैं आपको ऐसी वेबसाइट के बारे में पताना चाहूंगा कि आपको इंट्रो आपका खुद का डिसाइन कर सकते हैं वो भी फ्री में तो दोस्तों स् कि दोस्तों अभी हम आगए अपने मूबैल फून में तो आपको सबसे पहले कोई भी आपना एक ब्राउजर उपन कर ले रहा है मैं यूशी ब्राउजर उपन करूंगा और यहां पर सर्च करूंगा र-e-n-d-e-r-f-o-r-e-s-t.com मैं यह लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इसे यहां पर सर्च किजिए सर्च करने के बाद कुछ आपके सामने ऐसा इंटरफेस हो जाएगा यहां पर आपको लॉग इन करना पड़ेगा आपको फेस्बुक अकाउंट और Google अकाउंट से दोनों में से कोई भी एक मेरं से लॉग इन करना होगा यहां पर इनके इंट्रोडप्शन दी है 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 कि तुनिए लीओ फर को से फिस्टार्ट पर क्लिक करने करें यह करें तो यहां पर इntro बनाना है तो आप intero ag logos में चले जाएए यहाँ पर आने के बाद आपको है पर कई inhros के options मिल जाएंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं तो मैं 3D logo पर क्लिक करूंगा हुआ क्लिक करने के बाद आपके सालने कुछ ऐसे intros आ जाएएंगे आप देख सकते हैं तो आपको कोई अच्छा लगे तो जैसे कि यह पर आपको लेका बटन मिल रहा है इसे आप क्लिक कि दिए तो आपको समझ में आएगा आपका इंट्रो कैसा होना वाल है यहां पर बीच में क्लिक करने के बाद आपके सामने समझ लीजिए आपका लोगो ड तो अभी हम चलते कि आपका लोगो और आपकी वेबसाइट कैसे डाली जाए तो समझ लीजिए मैंने यह चुछ करिया और इसे मैंने यहां पर क्लिक किया यहां पर पावर लोगो लिखा हुआ है वहां पर क्लिक किया क्लिक करने के बाद मीचे जाएए और यहां पर क्रिए एक ऐसा इंटरफेस आ जाएगा इसे के आप देख सकते हैं तो आपको मेडिया लाइबररी आपको दिख रहा होगा है यहां पर इस पर ब्राउस पर क्लिक कीजिए और गैलेरी में जाएए और आपका जो भी लोगो है इस पर यहां पर चिलेट कर रही है जैसे की यह लोगो और आपको शुम इन और जूम आउट का उप्शन मिलेगा और यह जो आपको ब्लैक ब्लैक जो आपके सामने जो ऐसा आएगा उसके अंदर ही आपको मिनिमाइज और मैक्जिमाइज करना है तो समझ लीजिए मैंने ये ले लिया और यहाँ पर कन्फॉर्म कर लीजिए कन्फॉर्म करने के बाद आपके नीचे यहाँ पर रेंडर फॉरेस्ट लिखा हुआ है .com तो वहाँ पर आप जाएए और अपने वेबसाइट का डाल दीजिए जिसी की यूट्यूब का चैनल जिसी की मेरी वेबसाइट में डाल दिया .com यहाँ पर जाने के बाद यहाँ पर म्यूजिक का अप्शन आएगा उपर सेकेंड नमबर पर क्लिक किजिए क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसे बहुत सारे ओप्शन सा जाएंगे म्यूजिक के इंचे आप देख सकते हैं तो यहाँ पर आप कुन सा भी सिलेट कर लीजिए जैसी की मैंने यह वाला रखा है और इसे प्रीवियस पर क्लिक किजिए थर्ड वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर दिख रहा होगा एक ब्लू कलर का और एक ग्लीन कलर का अपको इस पर पैसा लगता है आपको यहाँ पर फ्री प्रीवियस में जाने के बार आपका जो इंट्रो है यहाँ पर डाउनलोड होने लग जाएगा इसे हम थोड़ी रेल के लिए रुपते फिर वीडियो स्टार्ट करते जिसी के हमारा यहाँ पर export हो रहा है हमारा इंट्रो है यहाँ पर आपको simply कुछ करना नहीं है एक आप उपन हो जाएगा यहाँ पर आपके सामने एक इंट्रो का आतकि पर आने के बाल आपको यहाँ पर और export without watermark आएगा तो जैसे कि आप देख रहे उपर हमारा इंट्रो पुरा तरीके से बन चुका है एकदम अपना खुद का इंट्रो यहां पर आपको simply क्या करना है download with watermark करना है अगर आप export without watermark करेंगे तो आपको पैसे देने पड़ेंगे download with watermark पर क्लिक करने के बाद यहां पर download नीचे दिख रहा है उसके क्लिक किदिए और एक बार क्लिक किदिए और यहां पर हमारा जो भी इंट्रो है यहां पर डाउलोड होने लग जाएगा जैसे कि आप देख सकते ही हम पर हमारा जोकी इंट्रो है वह डाउलोड हो रहा है 1.44 MB की यहां पर डाउलोड हो गया अभी आप प्ले करेंगे आप जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर हमारा इंट्रो इग्दम पर्फेक्टली तयार हो चुका है तो आप इसे यहाँ पर आपको जो लिख रहा है create by render forest वह आप कैसे मिटाए तो आप सबसे पर काइन मास्टर open कर लीजिए इसे open करने के बार यहाँ पर empty project पर क्लिक किजिए क्लिक करने के बाद media browser पर क्लिक किजिए और यहाँ पर जो हमारा वीडियो था वह यहाँ आ चुका है इसे open कर लीजिए यहाँ पर हमारी layer आ चुकी है वीडियो की जिसी कि आप देख सकते हैं तो simply आपको क्या करना है वीडियो लेयर पर क्लिक करने के बाद cut out के बादि में एक option आ रहा होगा cropping का उससे आप cropping कर लीजिए जैसी कि हमारा logo यहाँ पर हट चुका है यहाँ पर right click किजिए वीडियो को play किजिए देखे जिसी कि हमारा जो की water mark है वो हट चुका है पूरी तरक से और हमारा जो intro है वो पूरा बन चुका है तो आप इसे simply इधर से export कर लीजिए दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को like कर दिजिए और comment किजिए कि आपको यह website पसंद आये के नहीं आई तो दोस्तों आज के लिए बर इतना ही मिलते अगली वीडियो में बढाने कुछ़ने कर दोस्तों आपका।